नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Suga Classes for Agriculture। दोस्तों आज हम सब लोग फंडामेंटल ऑफ Horticulture का छठवां लेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा इंपॉर्टेंस ऑफ nursery, यानी कि nursery का क्या इंपॉर्टेंस है और इसका management कैसे किया जाता है, कैसे एक सक्सेसफुल nursery उगाई जा सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो क्या कह रहा है, importance of nursery and its management. देखो nursery is a place, nursery एक ऐसी जगह है वेयर सीडलिंग यानी कि पौधे को, सीड को जहाँ उगाया जाता है, सैपलिंग्स और any other planting material are raised, propagated, multiplied and sold out for planting. मतलब कि nursery एक ऐसी जगह है जहाँ पे किसी बीज को, किसी सीड को उगाया जाता है, ठीक, और किसी एक ऐसे प्लांटिंग मटेरियल को राइज किया जाता है, मतलब उगाने वाली चीज़ को ऐसे राइज किया जाता है, यानी कि उसको ग्रो कराया जाता है, उसका वृद्धि और विकास कराया जाता है, या उसको प्रोपोगेट किया जाता है मल्टीप्लिकेशन के लिए, यानी कि जनसंख्या में वृद्धि के लिए, और सोल्ड आउट यानी कि उसको बेचा जाता है, पौधे लगाने के लिए यानी प्लांटिंग के लिए बेचा जाता है। अब नॉर्मल भाषा में ऐसे समझो कि nursery एक ऐसी जगह है जहाँ पर किसी पौधे का मल्टीप्लिकेशन किया जाता है, यानी कि पौधों की जनसंख्या में वृद्धि कराया जाता है। समझ गए? तो यानी कि पौधों की जनसंख्या में वृद्धि जहाँ कराया जाता है जिस स्थान पे, उस स्थान को nursery कहते हैं। और जनसंख्या में वृद्धि कराने के बाद क्या किया जाता है, इसको बेचा भी जाता है, ठीक। तो ये हो गया आपका nursery. अब देखो क्या कह रहा है, the prerequisite of a successful and remunerative fruit production is the availability of good quality, true to type and diverse planting material. कह रहा है कि हमें एक अच्छी सक्सेसफुल nursery के लिए ट्रू टू टाइप प्लांट होना चाहिए। ट्रू टू टाइप प्लांट का मतलब ये होता है कि अगर कोई दशहरी प्रजाति का आम हमने लगाया है तो हमको यह पता है कि दशहरी आम को अगर हम ग्राफ्टिंग के थ्रू मल्टीप्लिकेशन करेंगे, उसका प्रोपोगेशन करेंगे, यानी कि वेजिटेटिव प्रोपोगेशन अगर उसमें हम करेंगे तो हमको ट्रू टू टाइप यानी कि सौ परसेंट मदर प्लांट के तरीके का ही पौधा हमें मिलेगा। समझ गए? अगर हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से पौधा ले रहे हैं तो जो पौधा हम नवा बनाएंगे उस पुराने वाले पौधे से, वो पौधा हूबहू सौ परसेंट जेनेटिक और जेनेटिक रूप से अपने मदर प्लांट की तरह ही होगा। तो एक सक्सेसफुल nursery के लिए हमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हम दशहरी दशहरी की nursery लगा रहे हैं कि हम दशहरी का पौधा यहाँ से बेचेंगे, तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये चाहिए कि हम एक मदर प्लांट लगाएँ दशहरी का, और वो सौ परसेंट दशहरी हो। ऐसा नहीं कि उसमें थोड़ा सा लंगड़ा का भी करेक्टर है और थोड़ा सा दशहरी का है, मिक्सचर नहीं होना चाहिए, मतलब प्योर दशहरी हो, जिससे हम ग्राहकों को ये कह के बेच पाएँ कि हाँ ये शुद्ध दशहरी है। ऐसा नहीं कि हाँ लगा दिया कुछ और बेच दिया कुछ बता के, समझ रहे हो? तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे पे वो आप पे कंप्लेन कर सकता है, वो आप पे केस भी कर सकता है कि आपने दशहरी कह के और दूसरा दे दिया, या आपने आम्रपाली कह के चौसा दे दिया, समझ गए? तो इस तरीके से आपको पहले तो true to type plant select करना चाहिए, और उसके बाद डाइवर्स प्लांटिंग मटेरियल, एक ही प्लांटिंग मटेरियल नहीं रखना चाहिए। अगर आपको सक्सेसफुल nursery चलानी है तो आपको केवल एक ही पौधे की nursery नहीं बेचनी चाहिए। प्लांटिंग मटेरियल का डाइवर्स यानी कि बहुत ढेर सारे प्लांटिंग मटेरियल होने चाहिए। जैसे अभी किसी भी nursery में चले जाओ तो वहाँ पे आपको मिलेगा आम भी मिलेगा, अमरूद भी मिलेगा, केला भी मिलेगा, समझ गए? तो ढेर सारे प्लांट मिलेंगे जिसको आप लाके अपने यहाँ प्लांटिंग कर सकते हैं। तो एक सक्सेसफुल nursery के लिए ये भी आवश्यक होता है। ऐसा नहीं है कि खाली आम लगा दिया फिर आम ही खाली बेच रहे हैं, खाली आम बेच रहे हैं। अरे यार थोड़ी जगह है इधर उधर आगे पीछे केला वाला भी लगा दो, थोड़ा और अतिरिक्त इनकम हो जाएगा। जैसे किराना स्टोर पे सभी तमाम चीज़ें मिलती हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि खाली गेहूँ और चावल बेचेंगे बाकी कुछ नहीं बेचेंगे, समझ गए? तो ऐसा करोगे तो ज़्यादा हमको कमर्शियल रूप से, इकोनॉमिक रूप से ज़्यादा हमें प्रॉफिट मिलेगी। अब देखो, setting up of a nursery is a long term venture and required careful planning and expertise. कह रहा है कि हमें अगर एक nursery को लगाना है तो उसके लिए एक लॉन्ग टर्म वेंचर होना चाहिए, मतलब चाहिए मतलब कि एक दूरगामी सोच होनी चाहिए कि हाँ इसको हम लगाएँगे, फिर इसको देखो ऐसे तो पता नहीं चलेगा। जैसे आज हमने लगा दिया nursery, तो आसपास में पता होने के लिए कि हाँ ये फलाने आदमी ने nursery लगाया है, कुछ टाइम लगेगा, एक साल दो साल लगेगा। तो हमें ये दूरदृष्टि रखनी चाहिए कि हाँ आने वाले समय में लोग, जैसे मान लो कि यूकेलिप्टस अभी पीछे पाँच छः साल पहले, आज 2020 से लगभग पाँच छः साल पहले ये लगाया जा रहा था यूकेलिप्टस। तो जिस आदमी ने एक साल पहले और सोचा था, मतलब पाँच छः साल पहले से, यानी कि सात आठ साल पहले जिसने सोचा था कि आने वाले समय में लोग यूकेलिप्टस लगाएँगे ज़्यादा, तो उसने nursery राइज कर लिया। फिर आने वाले समय में जब उसका डिमांड बढ़ा तो उसने बेचा और काफ़ी प्रॉफिट कमाया। उसी हिसाब से लोग केले की भी nursery लगाते हैं कि अच्छा आने वाले समय में केले के दाम बढ़ेंगे तो लोग केला ज़्यादा लगाएँगे, तो इसलिए केले की nursery हमें उगानी चाहिए। तो एक ऐसी सोच होनी चाहिए। उसके बाद इसमें पैसे भी काफ़ी लगते हैं। जैसे कि मान लो आम की हमें nursery लगानी है, तो मैंगो की nursery लगाने के लिए हमें पहले बात तो जो जैसे मान लो हमें मैंगो की nursery लगानी है, उसमें से हमें आम्रपाली की nursery लगानी है, मैंगो में एक वैरायटी आम्रपाली की nursery लगानी है, तो अब हमें आम्रपाली को पहले ग्रो करना पड़ेगा। पहले एक प्लांट लेके आओ, उसको ग्रो करो, फिर उसके बाद उसमें ग्राफ्टिंग व्राफ्टिंग करके पौधों की संख्या बढ़ाओगे तब उसको बेच पाओगे। तो सबसे पहले वो लगाओ, फिर वो पाँच सात साल बाद ग्राफ्टिंग के लायक होगा कि हाँ उसमें से कोई दूसरा पौधा और निकाल पाओ, समझ पा रहे हो? तो इसके लिए हमें ज़्यादा टाइम भी लगता है, समझ गए। जैसे रूट स्टॉक है तो हमें दो तीन साल लगाना पड़ेगा, अगर हमें साइन लेना है तो उसके लिए भी दो तीन साल लगेगा। तो इस तरीके से हमें दो तीन चार साल का समय देना पड़ता है अगर हमें nursery ग्रो करनी है। और एक केयरफुल प्लानिंग की आवश्यकता होती है, ऐसा नहीं कि पहले सोच लिया फिर कर लिया फिर बीच में छोड़ दिया, तो ऐसे नहीं होगा, तो हमें घाटे पड़ जाएंगे। और बहुत ढेर सारे इसकी रिक्वायरमेंट भी होती है, पैसे भी काफ़ी लगते हैं, पूंजी भी लगती है, समझ गए, और लेबर भी लगता है। देखो जैसे यहाँ पे है, अभी पूरा स्ट्रक्चर बनाने में पैसा लगा होगा, तो देखो इतने सारे गम, इतने सारे गमले रखे गए हैं, इसके लिए भी पैसा लगा होगा। फिर इधर उधर दीवार है, ये सब, फिर लेबर, फिर मार्केटिंग के लिए भी थोड़ा इधर उधर प्रचार प्रचार करना पड़ता है कि हाँ हमारे पास nursery है, हम इसको बेचते हैं, ये सब करना पड़ेगा। तो ये सब करके हम एक सक्सेसफुल nursery उगा सकते हैं। अब देखो nursery का इम्पोर्टेंस क्या है। A long seedling require special attention during the first few week after germination. कह रहा है कि एक सीडलिंग यानी कि जो नया पौधा होता है, जो जन तुरंत तुरंत जो जमा हुआ पौधा होता है छोटा सा, उसको हम सीडलिंग बोलते हैं। उसको एक स्पेशल प्रकार की अटेंशन की आवश्यकता होती है। अगर उसको ज़्यादा पानी दे दोगे तो सूख जाएगा, कम पानी दोगे तो सूख जाएगा, क्योंकि उसकी जड़ें विकसित नहीं है। जैसे बच्चों को लोगों बच्चों को ऐसे सेना पड़ता है अंडे की तरह तीन चार साल, तब जाके बच्चा बड़ा होता है तो थोड़ा हाँ चलो फिर धीरे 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 लोग उसको देखना बंद करते हैं। फिर तुम जैसे बड़े बड़े हो जाओगे तो भेज देंगे, जाओ, फिर दिन भर में एक बार फ़ोन कर लिया तो कर लिया, समझ गए, ऐसे होता है। तो स्टार्टिंग में ऐसे सीडलिंग भी होती है, तो उसको हमें अगर मान लो फर्टिलाइजर कम दिया तो जमेगा नहीं, सही से ग्रो नहीं करेगा, अगर ज़्यादा दे दिया तो सूख जाएगा, समझ गए। तो ये सब चीज़ ज़्यादा ध्यान देनी होने वाली होती है। जैसे मान लो अभी ज़्यादा धूप लग गई तो मुरझुला जाएगा, विल्टिंग हो जाएगी, सूख जाएगा। और अगर कहीं उसको ज़्यादा ठंडी लग गई, मतलब चिलिंग टेम्परेचर चला गया, तो उसमें झुलसा लग जाएगा, ठंडी वाली बीमारी लग जाएगी, तो उसकी वेंस जो है फट जाएगी और वो सूख जाएगा। तो ये सब चीज़ें प्रॉब्लम करती हैं एक यंग सीडलिंग के लिए, यानी कि तुरंत जर्मिनेट वाली जो सीडलिंग होती है। तो इसको हमें सही से मैनेज करने के लिए it is easier and economical to look after a young seedling and trained seedling growing in nursery bed in a small area than in a large permanent site. अब देखो जैसे मान लो कि एक इतनी बड़ी बड़ी खूब छोटी छोटी, जैसे छोटी छोटी nursery देखो, ध्यान से देखो, जैसे जैसे अभी लेके आओ, क्या लेके आओ, पपीता लेके आओ, तो पपीता ज़्यादा से ज़्यादा नौ इंची का होगा, सात इंची, आठ इंची, नौ इंची का ऐसे पपीता होता है, बहुत छोटा छोटा, जब उसकी सीडलिंग लेके आओगे। अब मान लो कि हमने दो गुणे दो पे लगा दिया, दो गुणे दो मीटर की दूरी पर, अब एक हेक्टेयर में पूरा लगा दिया पपीता, उसकी सीडलिंग मतलब उसका बीज ही लगा दिया डायरेक्ट, nursery वर्सरी का कोई लोचा नहीं, तो डायरेक्ट लगा दोगे। अब वो जब जमेगा तो इतना खूब छोटा छोटा होगा, पता चले दो अंगुल तीन अंगुल का। अब तुमको एक हेक्टेयर में पूरा दौड़ दौड़ के एक एक पौधे को देखना पड़ रहा है। सींचने के लिए अगर सिंचाई करनी है, उसकी इरिगेशन करना है, तो भी एक हेक्टेयर में दौड़ते रहो, दौड़ दौड़ के सब जगह सिंचाई करो। तो ये सब कठिन प्रक्रिया है। खाद देनी है तो ऐसे दौड़ दौड़ के थोड़ी थोड़ी खाद दो, और कहीं अगर भूलवश किसी में ज़्यादा खाद पड़ गई तो हो गया कल्याण, समझ गए। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, जैसे मान लो अभी अभी कस के पानी बरस गया, लगाया था एक हेक्टेयर में, अब कस के पानी बरस गया, सीडलिंग हमारी एक इंच की हुई थी, दो सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर की, अभी चार पाँच दिन पहले ही जर्मिनेट जर्मिनेट हुआ था, अब आज पानी बरस गया, पानी भर गया, सूख गया, फिर अब वो सूख जाएगा। तो इसी सब चीज़ को हमें अवॉइड करने के लिए, इसी सब चीज़ से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, nursery में उगाते हैं कि अगर मान लो पानी बरसेगा तो ऊपर से ढका है, पानी अंदर नहीं जाएगा। अगर हमें सिंचाई देनी है तो हजारे से थोड़ी दूर में रहेगा, जल्दी से दे देंगे तो सिंचाई भी आसानी से हो जाएगी। फर्टिलाइजर देने के लिए फर्टिलाइजर को मिट्टी में कायदे से मिला लेंगे, बढ़िया कंपोस्ट वम्पोस्ट, उसके बाद पन्नी में भर भर के कायदे से बना लेंगे। तो ये nursery कैसे उगाई जाती है इसके बारे में थोड़ा आगे हम बताएंगे, पहले आज इंपॉर्टेंस जानो, ठीक। तो इसीलिए इसको एक छोटे साइज में ही उगाया जाता है, जाकि इसकी हैंडलिंग करने के लिए, हैंडलिंग मतलब इसकी देख रेख करने में थोड़ा आसानी हो जाए। फिर majority of fruit crop are propagated by vegetative means, मतलब ज़्यादातर जो फ्रूट क्रॉप होती हैं इनका प्रोपोगेशन जो होता है वो वेजिटेटिव यानी कि एसेक्सुअल टाइप से होता है, यानी कि कायिक प्रजनन होता है, ठीक। The propagules require special skill and after care before transferring them in a main field. अब इसमें जो होता है, जो प्रोपोग्यूल्स होते हैं, प्रोपोग्यूल्स यानी कि प्रोपोगेशन के बाद जो तैयार छोटा सा पौधा होता है, वो जो पौधा होता है वो स्पेशल प्रकार के एक स्किल मांगता है, आफ्टर केयर मांगता है ट्रांसप्लांटिंग से पहले। जैसे उसमें हार्डनिंग की जाती है, थोड़ा वो बड़ा हो जाए, पर्याप्त मात्रा में बड़ा हो जाए, फिर हार्डनिंग करेंगे, उसके बाद उसकी ट्रांसपोर्टिंग करके तब उसे मेन फील्ड में लगाएंगे। इससे पहले उसमें बहुत ढेर सारा ध्यान रखना पड़ता है, ठीक। इन ए कंट्रोल कंडीशन, अगर कोई कंट्रोल कंडीशन है nursery में, तो all these can be provide successfully by skilled labour. अगर कोई अगर हम कंट्रोल कंडीशन में nursery को उगा रहे हैं, कंट्रोल कंडीशन का मतलब कि अगर हम एक छज्जे के नीचे, एक ग्रीन हाउस के नीचे उगा रहे हैं, ग्रीन हाउस के नीचे जहाँ पे ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, इरिगेशन, फर्टिलाइजर, ये सब चीज़ें हम कंट्रोल्ड मैनर में दे रहे हैं, मनचाहा जितना उसकी आवश्यकता है उतनी ही दे रहे हैं, तो इसके सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, यानी कि सफल होने की संख्या बढ़ जाती है। ज़्यादातर सीडलिंग उग ही जाती है, मरने की, मरने का चांस नहीं रहता। ऐसा नहीं होता है कि हमने बीस लगाया, बीस में दस मर गया, दस बचा, ऐसा नहीं होता है। ज़्यादातर ही जैसे हमने बीस लगाया है तो अट्ठारह उन्नीस वो जी जाएंगे और नए पौधा बन जाएगा। और स्किल्ड लेबर अगर हैं तो थोड़े से स्किल्ड लेबर में ये सब काम हो जाएगा। तो ये सब इम्पोर्टेंस होता है एक nursery को लगाने का। अब और अगला पॉइंट क्या है, cutting are best rooted and grafted are hardened in the mist house chamber which can be integrated part of a nursery. देखो कुछ प्लांट ऐसे होते प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें कटिंग और बडिंग के द्वारा कटिंग और बडिंग के द्वारा प्रोपोगेशन किया जाता है, यानी कि उनमें प्रजनन जो होता है या तो कटिंग के थ्रू करते हैं या तो बडिंग के थ्रू करते हैं। अब ये कटिंग बडिंग क्या होती है आगे जब हम प्रोपोगेशन पढ़ाएंगे तो फिर बता देंगे। अभी ऐसे समझो कि कटिंग को काट कर लगाया जाता है और बडिंग में दो पौधों को ऐसे जोड़ के लगाया जाता है। यहाँ जोड़ दिया, एक इसकी जड़ इसकी जड़, इसका तना इसका तना, अब ये दो पौधों को एक साथ जोड़ दिया, ये वाला ऐसे है और ये वाला ऐसे है। अब क्या करेंगे, इसको यहाँ से काट दिया और इसको यहाँ से काट दिया। अब इस वाले इस वाले पौधे का ये जड़ हो गया और इसका ये तना हो गया, समझ गए। और ये वाला इसका जड़ और इसका तना गायब हो गया, एक दूसरे का, एक का जड़ गायब हो गया, एक का तना गायब हो गया, और दोनों आपस में जुड़ के एक नया पौधा बना लिए। तो ये ग्राफ्टिंग हो गया ये वाला, और इधर वाला इसे बीच में काट के कटिंग कर दिया, जैसे कटिंग लगाते हैं हम उसमें रोज में गुलाब में कटिंग लगाते हैं ना। तो ये सब चीज़ के लिए हमें मिस्ट चैम्बर की एक आवश्यकता होती है, मिस्ट हाउस चैम्बर। अब मिस्ट हाउस चैम्बर क्या होता है, इधर ध्यान से देखो, ये इसको ध्यान से देखोगे तो ये पाओगे, देखो इसमें इसे फुहारा इसे निकल रहा है बहुत पतला पतला बूंद। मिस्ट मतलब फुहारा होता है, ऐसे हिंदी में ऐसे जनरल भाषा में समझो, बहुत पतला पतला ऐसे पानी की बहुत बारीक सी बूंदें होती हैं, जैसे बाल वाल कटाने जाओ तो फुहारा मारता है बाल पे, तो वैसे ही होता है। ये ह्यूमिडिटी को मेंटेन करने के लिए आवश्यक होता है। अगर ह्यूमिडिटी उसमें मेंटेन रहेगी, जैसे मान लो मैंने यहाँ कटिंग लगाया है, अब अगर यहाँ हरदम सूखा रहेगा, सूखा रहेगा तो यहाँ पे नई कलिकाएं निकलेंगी नहीं, नए बड नहीं स्प्राउट होंगे। लेकिन अगर हम उसमें बराबर मिस्टिंग करते रहेंगे तो यहाँ पे थोड़ा मॉइस्चर बना रहेगा, तो जो मॉइस्चर बना रहेगा तो जर्मिनेशन होने में, नए स्प्राउट निकलने में, जो कटिंग लगाई है उस कटिंग के नए स्प्राउट निकलने में आसानी होगी। समझ पा रहे हो? तो ये सब चीज़ें महत्वपूर्ण होती हैं। अब उसके बाद direct sowing method is not successful in several crop when compared with transplanting of seedling rice in the nursery. देखो डायरेक्ट जो सीडलिंग होती है, डायरेक्ट हम अगर किसी चीज़ को उगा रहे हैं, जैसे गेहूं जैसा अगर हम डायरेक्ट उगा रहे हैं तो वो हर क्रॉप में सुटेबल नहीं होता है। कुछ क्रॉप में सुटेबल होता है, कुछ में नहीं होता है। अगर हम ट्रांसप्लांटिंग करके उगाते हैं तो वो ज़्यादा सुटेबल होता है। अब देखो ऐसे ऐसे समझो, ट्रांसप्लांटिंग और डायरेक्ट सोइंग में क्या अंतर होता है। जैसे मान लो कि हमने डायरेक्ट सोइंग किया, डायरेक्ट सोइंग किया, एक सीड यहाँ डाल दिया, ठीक, मिट्टी में एक बार जुताई उताई करके कायदे से सीड डाल दिया। अब ये सीड जर्मिनेट हो गया, ठीक, अब ये एक नया पौधा अच्छे से ये बन गया, इसकी पत्तियां वत्तियां ऐसे निकल आई। अब ध्यान से देखो कि एक ही बार जुताई किए हो, ठीक, एक ही बार जुताई की हो, उसके बाद इसकी जड़ें निकल रही हैं ऐसे। तो धीरे धीरे मिट्टी जो होगी ये हार्ड होती चली जाएगी, मतलब मिट्टी बैठती चली जाएगी और उसमें जो हवा का प्रसार है अंदर बाहर जाने का वो कम हो जाएगा, यानी मिट्टी बहुत टाइट हो जाएगी, समझ गए। तो जब मिट्टी टाइट हो जाएगी तो जड़ों का जो विकास है इसको होने में ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगेगी। मिट्टी यानी कि जड़ें जो हैं वो जल्दी जल्दी विकसित नहीं होंगी, तो एक समस्या तो ये हो जाती है। अब जब हम ट्रांसप्लांटिंग करेंगे, यानी कि पहले nursery में उगाओ फिर मेन फील्ड में लगाओ, तब उसके क्या फ़ायदे होते हैं, उसके फ़ायदे देखो। एक तो हमने nursery में जब लगाया, ठीक, nursery में जब हमने सीड को जर्मिनेट किया, उस समय एक अच्छी सी उसे मिट्टी मिल गई, भुरभुरी मिट्टी कायदे से, जिसमें पर्याप्त मात्रा में हवा और पानी था, तो वहाँ पे जर्मिनेट हो गई, ठीक, ढेर सारी उसमें जड़ें निकल गई। अब जब हम इसको मेन फील्ड में लेके जाएंगे तो वहाँ पे फिर हम एक बार जुताई करेंगे, ठीक। अब जुताई करने के बाद जब हम इसको फिर से जब लगाएंगे तो यहाँ पे फिर से एयरेटेड मिट्टी मिल जाएगी, मतलब बढ़िया भुरभुरी मिट्टी, तो भुरभुरी मिट्टी मिल जाएगी तो वहाँ फिर से जड़ें, जड़ों का विकास होने लगेगा। तो अगर ज़्यादा जड़ा होगा तभी पौधा ज़्यादा ग्रो करेगा, अगर ज़्यादा जड़ों का विकास होगा तो न्यूट्रिएंट ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा और पौधा ज़्यादा विकास करेगा। तो ये होता है इम्पोर्टेंस। और एक इम्पोर्टेंस nursery का और भी होता है nursery उगाने का। देखो कैसे, जैसे मान लो कि मैंने ये पौधा उगाया, अब इसमें ये चार पांच जड़ें हैं, मान लो चार जड़ें हैं, इसके इसके पास चार जड़ें थी। अब धान का एग्जाम्पल लेके समझ लो, अब इसमें चार जड़ थी। अब जब मैंने इसको उखाड़ा, क्या किया, जब मैंने इसको उखाड़ा यानी कि ट्रांसप्लांटिंग करने के लिए इसको, जैसे हम धान की nursery को उखाड़ते हैं फिर मेन मेन फील्ड में बैठाने के लिए, तो मेन फील्ड में ट्रांसप्लांटिंग के लिए, तो अब यहाँ से जब इसको उखाड़ेंगे तो यहाँ से ये टूट जाएगा, यहाँ से टूट जाएगा, यहाँ से टूट जाएगा, यहाँ से टूट जाएगा। अब ये चारों टूट जाएंगे, पूरी जड़ नहीं निकलती है, आधी मिट्टी में ही पड़ी रहती है। कभी जब धान की nursery को पूरा उखाड़ लो, उखाड़ने के बाद जब उसकी गुड़ाई करो खेत की, तो देखोगे कितनी ढेर सारी उसमें धान की जड़ें मिट्टी में ही पड़ी रहती हैं। तो यहाँ यहाँ से ये टूट जाएगा, ये सब मिट्टी में ही में ही पड़ा रह जाएगा। अब बाकी ये जो ऊपर वाले हैं, ये वाला पार्ट, ये चारों पार्ट देखो, अब ये ये वाले जो चारों पार्ट थे, ये जो बच गए थे कटने के बाद, अब इसमें से भी स्प्राउट निकलेगा क्योंकि यहाँ कट गया है। जैसे जब हम किसी डाल को काट देते हैं, किसी ब्रांच को पौधे की, तो वहाँ से ढेर सारे तीन चार शाखाएं निकल जाती हैं, तो ऐसे यहाँ से भी ऐसे ऐसे निकल जाएगा तीन चार। अब देखो कितनी हो गई, पहले तो चार ही था लेकिन अब कितना हो गया, आठ दस हो गया, समझ गए। तो ये ज़्यादा हो गया, तो यानी कि जड़ों का विकास भी आसानी से हो रहा है। तो एक इम्पोर्टेंस ये भी होता है nursery का। अब।
Plant hardened in the nursery are preferred for casualty replacement in orchard. देखो जैसे मान लो कि हम क्या करते हैं, स्टार्टिंग में जब सीडलिंग होती है, कोई नया पौधा होता है तो उसको हम nursery में उगा रहे होते हैं। अब nursery में जैसा पौधे को चाहिए वैसा हम दे रहे होते हैं। उसको जब पानी की आवश्यकता तब पानी देंगे, जब फर्टिलाइज़र की आवश्यकता तब फर्टिलाइज़र देंगे, जब जिस चीज़ की आवश्यकता है उसको हम उतना दे रहे हैं, तो पौधा बिल्कुल खुश है कि हम जो मांग रहे हैं हमको ऐसा मिल रहा है। लेकिन जब वो मेन फील्ड में जाएगा, बड़ी फील्ड में ट्रांसप्लांटिंग के बाद जाएगा, तो वहाँ उसके मन की थोड़ी होगी। वहाँ तो कभी भगवान चाहेंगे बरस जाएगा, कभी ज़्यादा धूप हो गई, कभी ह्यूमिडिटी बढ़ गई, कभी इंसेक्ट आ गया, कभी पेस्ट आ गया, कभी रोग, कभी बीमारी, ये सब चीज़ें होने लगती हैं। तो इस सब चीज़ से उसे लड़ने, लड़ना सिखाते हैं हम लोग nursery में ही। जब वो पौधा एक निश्चित आयु का हो जाता है तब उसको हम क्या करते हैं, हार्डनिंग करते हैं, उसको हम कठोरता प्रदान करते हैं। या जैसे मान लो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए तो तुम रुक पाओगे कि नहीं। जैसे मान लो पौधे को 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान चाहिए, अब हमने जब उसको ग्रो किया था तब से लेके अभी तक 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उसे प्रॉपर दे रहे थे, लेकिन मेन फील्ड में अगर तुरंत आएगा, जैसे मान लो आज 20 डिग्री सेंटीग्रेड सुबह nursery में थे तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान था, अब कल अगर आज शाम को हम लाके उसको मेन फील्ड में बैठा दिए और टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड है तो बताओ डेढ़ गुना बढ़ गया, तो पता चला वो सही नहीं पाया और सूख गया। तो ऐसा ना हो, इसलिए हम हार्डनिंग करते हैं कि हाँ 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है, अब इसको हम बढ़ाएंगे, 25 करेंगे, एक दो दिन में 25 पहुंचाया, फिर एक दो दिन में 30 पहुंचा दिया, अब 30 हो गया, अब ये मेन फील्ड में जाने लायक हो गया। इसी तरीके से ह्यूमिडिटी, मान लो 80% उसे ह्यूमिडिटी चाहिए होती थी तो 100% ह्यूमिडिटी हम nursery में देते थे, लेकिन अब हमें मेन फील्ड में जाना है और मेन फील्ड में ह्यूमिडिटी 60% ही है, तो 80 से 60 करने के लिए हम एक दिन ह्यूमिडिटी को 70 किए, फिर ऐसे 2-3 दिन बाद 60 कर दिए, अब धीरे धीरे मैनेज हो गया, अब उसको हम उतार दिए। जैसे ड्राइवरी लाइसेंस नहीं बनता है, एक लर्निंग वाला लाइसेंस, तो उसमें एक बगल में बैठ के सिखाते हैं चलाने के लिए, तो उसी टाइप से ये भी होता है कि धीरे धीरे सीखो, ऐसे मेन फील्ड में जाओगे तो ऐसे लड़ोगे, ऐसे जीना पड़ेगा, ऐसे ग्रो करना पड़ेगा, ऐसे प्रकृति से कंपटीट करके तभी तुम ग्रो हो सकते हो, नहीं तो तुम सूख जाओगे। जैसे एक्सरसाइज होता नहीं है, पहले तो ट्रेनिंग होती है, तो ट्रेनिंग तो हो गई, लेकिन अब एक्सरसाइज होगी। यहाँ एक्सरसाइज ऐसे कर लो कि जाके युद्ध में जब युद्ध हो, लड़ाई हो, कहीं वार हो जाए तो ऐसे कायदे से लड़ पाओ। तो उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, हार्डनिंग। I hope कि आपको अब ये समझ में आ गया होगा कि हार्डनिंग क्या होता है। तो हार्डनिंग करने के लिए भी nursery की बहुत महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है, मतलब ये भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अब बिसाइड दिस, इसके अलावा भी राइजिंग ऑफ सीडलिंग और saplings in nursery provide more time to pre planting operation and preparations. देखो जैसे ऐसे समझो, कि हम, हमको जून जुलाई में मेन फील्ड में लगानी है क्या आम, लेकिन इस समय जून जुलाई के महीने में खेत में पानी भरा है ढेर सारा, तो अब हम क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, पहले उसको हम nursery में उगाएंगे। nursery में जब ठीक ठाक बड़ा हो जाएगा तब हम लाके जुलाई के महीने में उसको लगा देंगे, जब खेत सूख जाएगा। तो एक तो ये फायदा हो गया। उसी तरीके से गोभी में देखो, गोभी जो स्टार्टिंग में जो गोभी आती है मई वई के महीने में बहुत जल्दी जो गोभी आ जाती है, खूब गर्मी रहती है यहाँ पे जब गोभी आती है तो उसको क्या करते हैं लोग, nursery में पहले उगा लेते हैं, उसके बाद जब वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है एक महीने का, तब उसको मेन फील्ड में लगा देते हैं, तो जल्दी से तैयार हो जाता है। इसी तरीके से अभी इधर मार्च जब आएगा, मार्च अप्रैल, इस समय कुकुरबिटेसी यानी खीरा, कांकर, तरबूज, खरबूज ये सब बिकने लगेगा। तो ये सब जो बिकना है वो ठंडी में नहीं जमता है। इस ठंडी में अगर हम उसके सीड को लगा दें तो सही से जमेगा नहीं, और जमे भी गया तो सही से वो ग्रो नहीं करेगा। तो इसको प्रॉपरली ये ग्रो कर जाए, इसके लिए लोग क्या करते हैं कि nursery में इसको उगाते हैं। फिर nursery में जब पर्याप्त मात्रा में ये बड़ा हो जाएगा फिर इसकी हार्डनिंग कर देते हैं और फिर लाके मेन फील्ड में तुरंत लगा दिया। तो तुरंत लगाया, फिर जल्दी से तरबूज और खरबूज तैयार करके बाजार में ले आए और बीस बीस रुपए का एक एक खीरा बेच रहे हैं, पचास पचास सौ दे दो, दो दो सौ रुपए का एक एक तरबूज बेच रहे हैं और अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। <coughs> तो ये सब हो गए nursery के फायदे। यानी कि जो प्री प्लांटिंग का काम है कि खेत में जुताई करना है, फिर उसके लिए उसमें फर्टिलाइजर डालना है, फार्म यार्ड मैन्योर डालना है, मान लो लेवलिंग वेवलिंग भी करनी है, सॉइल सैनिटेशन करना है, फंगिसाइड फंगिसाइड से उसे ट्रीट करना है सॉइल को, तो ये सब चीज़ करने के लिए हमें पर्याप्त टाइम मिल जाता है। तब तक हम nursery में ग्रो कर रहे हैं। जैसे अरे यार धान में ही देख लो, धान में लोग nursery इधर इधर घर के कुछ लोग या लेबर, कुछ लेबर क्या कर रहे होते हैं, nursery उखाड़ रहे होते हैं धान की, और हम प्री प्लांट प्री वो क्या करने लगते हैं, प्री प्लांटिंग ऑपरेशन करने लगते हैं, यानी कि पलेवा वलेवा सिंचाई उचाई खेत की करने लगते हैं पहले वहाँ जाके खेत में, मेन फील्ड में हमें ट्रांसप्लांटिंग करनी है। तो ये सब इसके इंपॉर्टेंस होते हैं। अब seasoning hardening of seedling against nature odd is only possible in nursery. जो मैंने अभी कहा कि सीजनिंग और हार्डनिंग, हार्डनिंग को सीजनिंग भी बोलते हैं, अगर कभी पूछ लिया जाए, हार्डनिंग पूछा ही जाता है। बीएससी पूरा करते करते कभी न कभी हंड्रेड परसेंट श्योर है कि हार्डनिंग तुम्हें लिखने को मिलेगा ही, चाहे एक ही नंबर में पूछा जाए। बीएससी चार साल की है, उसमें एक बार जरूर पूछा जाएगा, लिख के ले लो, हार्डनिंग एक बार आएगा, ये एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो ये हार्डनिंग यही होता है जो मैंने स्टार्टिंग में बता दिया। अगर nursery रहेगी तभी हम हार्डनिंग का काम कर सकते हैं, अगर डायरेक्ट सोइंग करेंगे तो उसमें हार्डनिंग हम नहीं कर पाएंगे। अब देखो क्लासिफिकेशन ऑफ nursery, यानी कि nursery की क्लासिफिकेशन, nursery को कितने भागों में बांटा गया है। देखो Nursery can be broadly grouped into two on the basis of site. देखो साइट के हिसाब से nursery को दो भागों में बांटा गया है। अब साइट का मतलब समझते हो? साइट का मतलब यह होता है उसका लोकेशन, कि मतलब वो कहाँ, सॉरी मतलब वो किस पर्पज के लिए उगाया गया है। जैसे होम nursery, होम nursery ऐसी nursery होती है जिसको हम खुद ही उगाते हैं और खुद ही प्लांट कर लेते हैं केवल अपने लिए। जैसे अगर हमको ढेर सारी गोभी लगानी है तो गोभी की nursery लगा दिया, फिर उसको उखाड़ के अपने फील्ड में लगा दिया। धान की इसी तरीके से होम nursery होती है। अब उसके बाद कमर्शियल nursery, हम एक बड़े क्षेत्रफल में nursery को उगाएंगे और इस nursery को हम बेच बेच के मुनाफा कमाएंगे, समझ गए। अब देखो home nursery is the area where planting material specifically grown raised only to cater the need of the growers garden. मतलब जो गार्डन का ग्रोवर है, जैसे जो जिसको हमें आवश्यकता है जिस चीज़ की, उसी चीज़ को हम केवल ग्रो कर रहे हैं। द एरिया स्मॉल, इसमें जो एरिया होता है बहुत स्मॉल होता है। And the primary consideration of the raising of quality planting material, costly method of nursery practice are adopted. इसमें costly nursery, costly method use किया जाता है। क्यों? क्योंकि यार हमें ही खाना, हमें ही उगाना है <coughs> तो हमको उगाना होगा तो हम अच्छा सा उगाएंगे, पैसा थोड़ा ज़्यादा लगे तो क्या हुआ। तो ये हो गया होम nursery, छोटे स्केल पे केवल अपनी आवश्यकताओं के लिए nursery उगा लिया, फिर उसको मेन फील्ड में लगा दिया। धान के एग्जाम्पल से आप आसानी से समझ सकते हैं, या गोभी के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। गोभी पहले हमने, जैसे मान लो हमको एक हेक्टेयर में गोभी लगानी है, तो एक हेक्टेयर में गोभी लगाने के लिए हम वहाँ से गए सीड ले आए और सीड ला के पहले nursery ग्रो कर ली, उसके बाद फिर मेन फील्ड में लगा लिया। तो इस टाइप की nursery को हम होम nursery कहते हैं। उसके बाद commercial nursery, nursery are large in size. ये nursery जो होती है बड़े साइज में होती है, एक हेक्टेयर, दो हेक्टेयर का, आधे हेक्टेयर का, ऐसे बड़ी बड़ी nursery होती है। कलेक्शन ऑफ प्लांट, इसमें ढेर सारे प्लांट भी होते हैं, मतलब ढेर सारे, जैसे अभी गोभी रहेगा उसमें, बैगन भी रहेगा, टमाटर भी रहेगा, ऐसे ढेर सारे तमाम चीज़ें रहेंगी। और this mainly occur with economic return from the investment and therefore very expensive method are adopted. समझ पा रहे हो कि इसमें जो होता है वेरी एक्सपेंसिव मेथड, बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा रुपए वाला मेथड लगाया जाता है, बहुत महंगा मेथड। जैसे ऐसे समझो कि पूरा ग्रीन हाउस बनाएंगे, कांच का ग्रीन हाउस या अभी प्लास्टिक का वो पॉली हाउस बनाएंगे, समझ गए, सैड हाउस बनाएंगे, मिस्ट हाउस, हॉट बेड, ये सब बनाएंगे बढ़िया सा, एक खूब अच्छा सा। उसके बाद फिर उसमें हम ग्रो करेंगे तो उसमें ढेर सारे पैसे लगेंगे, लेकिन ये इकोनॉमिक रिटर्न के लिए होता है, ठीक। देखो इकोनॉमिक रिटर्न यानी कि हम भैया तीन रुपये लगा रहे हैं तो हमको छः रुपये कम से कम चाहिए, तो वो उसको बेचेंगे। जैसे मान लो अभी आम की nursery है तो जाके आम की nursery अगर लेने जाओगे वहाँ देखोगे कि बीसों प्रकार की nursery है, वहाँ से जो nursery चाहो ले आओ। तो वो उनका यही काम है कि हम nursery उगाएंगे और बेचेंगे, ठीक। तो इसको हम कमर्शियल nursery कहते हैं। अब देखो type of nursery can be divide into Two based on location. अब लोकेशन के हिसाब से इसको दो तरीके से बांटा गया है, एक तो रूरल और एक अर्बन। यानी कि जो रूरल एरिया में है उसको हम रूरल nursery कहते हैं, यानी कि गांव के एरिया में है उसको हम गांव देहात में उसको हम रूरल nursery कहते हैं, और अर्बन nursery जो शहरों में होती है। अब शहर में घुस जाओ, शहर में अगर चाहो कि आम की nursery हमें मिल जाए आसानी से तो नहीं मिलेगी। वहाँ पे जो nursery मिलेगी मनी प्लांट की मिलेगी, मैरीगोल्ड की मिलेगी, क्रेक्जेंथिमम की मिलेगी, समझ गए। ऐसे छोटी छोटी nursery जिसको हम गमले में उगा सकते हैं, क्योंकि शहर में किसी के पास खेत होता नहीं है, समझ गए, खेती करने के लिए। तो वहाँ पे लोग ऐसे ऐसे चीज़ों की nursery उगाते हैं, समझ गए। कुछ आर्नामेंटल प्लांट, सजावटी पौधे हैं, उनकी nursery मिल जाएगी। लेकिन अगर रूरल एरिया में चले जाओ तो यहाँ सजावटी पौधे भी मिलेंगे और खवावटी पौधे भी, मतलब सजाने वाले भी और जो हमें खाना देते हैं वैसे पौधे भी, ये सब तरीके से पौधे वहाँ मिल जाते हैं, समझ गए। जैसे आम की nursery भी मिल जाएगी, अमरूद की मिल जाएगी, आंवला की मिल जाएगी, गोभी की, पात गोभी की, फूल गोभी की, बैगन की, टमाटर की, समझ गए, इन सब चीज़ की nursery मिल जाएगी। तो ये हो गई रूरल nursery. अब देखो factor affecting the establishment of a nursery. अब कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो nursery की एस्टेब्लिशमेंट को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला क्या है, लोकेशन एंड साइट, मतलब कि किस जगह पे nursery है। जैसे अब जैसे मान लो मैंने लगा दिया, क्या <clears throat> मैंने nursery लगा दिया आम की। अब आम की nursery मैंने उस जगह पे लगाई है जहाँ बारहों मास पानी भरा रहता है हरदम। जैसे मान लो अभी आम की nursery हम लगा दें लेके जाके जम्मू कश्मीर में, तो जम्मू कश्मीर में कौन आम लगाएगा, तो वहाँ हमारी nursery बिकेगी नहीं। तो ये तो लोकेशन और साइट का अफेक्ट हो गया। उसके बाद सिलेक्शन ऑफ सॉइल का। अब हम राजस्थान में लेके गए आम की nursery लगा दिया बालू में, तो वहाँ nursery चलेगी, सूख जाएगी, समझ गए। तो ये सिलेक्शन ऑफ सॉइल भी होना चाहिए सही से। नारियल की nursery लेके जाके राजस्थान में लगा दो, नारियल ढेर सारा पानी मांगेगा, बालू में कितना भी पानी डालो सब सूख जाएगा, वहाँ nursery ग्रो नहीं होती। वाटर फैकल्टी, वाटर फैसिलिटी भी अच्छी सी होनी चाहिए, समझ गए। नहीं तो पता चले कि हम लगा दिए, हमने लगा दिया पपीता, सॉरी लगा दिया बनाना, बनाना को ज़्यादा पानी चाहिए, हमारे पास सिंचाई की व्यवस्था ही नहीं है, तो वो गड़बड़ हो जाएगा, डिसमिस हो जाएगा पूरा काम nursery स्टेब्लिश करने का। मैन्योर, मैन्योर भी होना चाहिए, तभी हम कायदे से उगा पाएंगे, खाली फर्टिलाइजर देने से कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए मैन्योर भी आवश्यक है, यानी कि सड़ी बड़ी गोबर वोबर की खाद वाद ये सब चीज़ें। और लेबर भी होने चाहिए, <coughs> नहीं तो लेबर नहीं रहेंगे तो काम कौन करेगा, अकेले कितना काम करोगे। जैसे ढेर सारी अभी nursery लगा दिए, अकेले हो तो अकेले कुछ कर ही नहीं पा रहे हो, पता चला एक जगह तुम सिंचाई कर रहे हो, एक जगह मेड़ बांध रहे हो, दूसरी जगह खुला पड़ा है, दूसरी जगह पानी ज़्यादा भर गया, समझ गए। एक जगह तुम निकाई कर रहे हो, दूसरी जगह घास बड़ी बड़ी हो गई, एक जगह गुड़ाई कर रहे हो तब तक उधर चिटक गया, सिंचाई का समय आ गया। तो ये सब चीज़ें लेबर की लेबर की अवेलेबिलिटी भी होनी चाहिए पर्याप्त मात्रा में। अब लोकेशन ऑफ साइट में क्या क्या देखा जाता है, पहली बात तो टोपोग्राफी, जैसे मैंने बताया कि हाँ अगर आम लगाना है तो मध्य प्रदेश में, साउथ इंडिया में, उत्तर प्रदेश में, यहाँ सब लगाओ। ऐसा नहीं है कि चले जाओ तुम फिर हिमाचल प्रदेश और उसके बाद उत्तराखंड चले जाओ या जम्मू कश्मीर चले जाओ, वहाँ लगाओ। वहाँ लगाओगे आम की nursery नहीं बिकेगी क्योंकि वहाँ दूसरी चीज़ें बिकती हैं। टोपोग्राफी देख लो। उसके बाद क्लाइमेट, अब उसके बाद क्लाइमेट, जैसे मान लो कि हमें अभी कोकोनट लगाना है तो कोकोनट क्या होती है, ट्रॉपिकल रीजन की क्रॉप होती है, ज़्यादा गर्मी वाली क्रॉप होती है, मतलब गर्मी नहीं, मतलब एक सामान्य टेम्परेचर उसे हरदम चाहिए होता है, मतलब वो कोस्टल एरिया समुद्र के किनारों पे लगाया जाता है, केरल वरल में, केरल तमिलनाडु में, ये सब जगह पे। अब हम उसकी nursery लगा रहे हैं नारियल की, और लगा कहाँ रहे हैं, जम्मू कश्मीर में, तो चलेगी नहीं चलेगी। इसी तरीके से क्लाइमेट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब रिपुटेशन और लोकेलिटी फॉर बिजनेस, बिजनेस के हिसाब से कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे जो चीज़ उगाई जा रही है वहाँ उसी चीज़ की nursery चलेगी। साउथ इंडिया में ज़्यादातर कोकोनट उगाया जाता है या मसाले वाली क्रॉप उगाई जाती है तो वहाँ उसकी nursery चलेगी। अगर अभी पहाड़ी क्षेत्रों पे चले जाओगे, ठंडे क्षेत्रों में, तो वहाँ टेम्परेट रीजन की क्रॉप उगाई जाती हैं, तो वहाँ टेम्परेट क्रॉप की nursery चलेगी प्लांट की। और अभी यूपी में चले जाओ तो यहाँ सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल ये सब प्लांट कुछ हद तक उगाए जा सकते हैं, तो यहाँ पे उसकी nursery चलेगी, जैसे आंवला, अमरूद, केला, पपीता, आम, इस सब की nursery यहाँ चलेगी, समझ गए। अब जैसे यहाँ अभी सेब की nursery लगा दो उत्तर प्रदेश में तो क्या चलेगा? नहीं चलेगा यार, सीधी सीधी बात है, नहीं चलेगा, क्योंकि उसे ठंडा क्षेत्र चाहिए। और अगर मान लो तुमने लगा भी लिया तो यहाँ कोई सेब खरीदने वाला नहीं रहेगा, कौन लेगा उसका पौधा जब यहाँ उगेगा ही नहीं। उसके बाद ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी होनी चाहिए। मत पता चला कि कोई आया आदमी, उसने कहा कि भैया हमको 500 पौधे चाहिए, अपने खेत में लगाना है, तो तुम उससे कहो कि भैया जाओ अपना डीसीएम लेके आओ तो हम भेजेंगे, तो कहेगा भैया तुम अपना रखे रहो, हम किसी दूसरे जगह चले जाएंगे। यानी कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी आपके पास होनी चाहिए। अगर कोई कह रहा है 500 पौधे हमें चाहिए तो कहेगा भैया अपना पैसा दे दो और अपना पता लिखवा दो, हम भिजवा देंगे। तो ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी होनी चाहिए आपके पास। अब कंपोनेंट ऑफ nursery, nursery उगाने के लिए कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं। A nursery should be consist of the following component. अब देखो कौन-कौन से कंपोनेंट। पहले तो बिल्डिंग स्ट्रक्चर, ये जो देख रहे हो ये राड वाड लगे हैं बढ़िया, प्लास्टिक व्लास्टिक लगा, ये बिल्डिंग स्ट्रक्चर होता है, समझ गए। ये लोहे के राड लगे होते हैं, उसके बाद फिर इसके ऊपर से ग्लास हाउस या पन्नी या कुछ भी ऐसे चढ़ा दिया जाता है। मतलब सब जगह अलग अलग होता है, कौन सा स्ट्रक्चर है, कौन सा काम है, ये सब। तो ये क्या हो गया, बिल्डिंग स्ट्रक्चर हो गया, सिंचाई उचाई के जो सामान है ये सब हो गया, ठीक। जिसमें देखो ऑफिस होता है एक, बैठे रहो बढ़िया कुर्सी लगाए, कोई आ रहा है भैया हमको 500 पौधे हैं तो वहाँ हिसाब उसाब लिखने के लिए एक ऑफिस होना चाहिए। सेल काउंटर, पौधे बेचने के लिए एक काउंटर होना चाहिए। पैकिंग शेड होना चाहिए कि हाँ यहाँ पे हम 500 पौधे अगर तुम बेच रहे हो तो वहाँ 500 पौधों की पैकिंग हो जाए कायदे से। फिर पॉटिंग शेड होना चाहिए, यानी कि हम पॉट को कहाँ रख रहे हैं, पॉट मतलब गमले को कहाँ रख रहे हैं, वो वाला पॉटिंग नहीं तो तुम कुछ दूसरा पॉटिंग समझ लो, समझ गए। स्टोर मतलब स्टोर रूम होना चाहिए कि हाँ यहाँ पे हम अपने इंस्ट्रूमेंट हैं जैसे मतलब कुदाल, फावड़ा, सिंचाई पिताई, ये सब चीज़ें वहाँ रख देते हैं। इम्प्लीमेंट शेड और रेजिडेंशियल क्वार्टर, लेबर जो रह रहे हैं अगर बहुत बड़ा क्षेत्र है तो लेबर के रखने की आप व्यवस्था कर सकते हैं। रात में आप रुकेंगे, नहीं तो नहीं रुकोगे, पता चला 500 आया रात को कोई पौधे चुरा ले गया, नहीं तो आया कोई दवा डाल दिया दुश्मनी की वजह से पौधे सूख गए। तो ये इसके लिए आपको वहाँ प्रॉपर मॉनिटरिंग भी करनी पड़ती है, रख रखाई भी करनी पड़ती है, उसके लिए आपको रेजिडेंशियल क्वार्टर भी बनाना पड़ेगा। ये सब आपके कैपिटल पे निर्भर करता है कि आप कितनी बड़ी nursery उगा रहे हैं। फिर अगला क्या है, प्रोजनी ट्री, ट्री ब्लॉक। अब ये क्या होता है progeny tree block, the current choice of kind and variety of fruit crop and collection of true to type mother plant have strong bring on a successful and goodwill of a nursery industry. मतलब कि ट्रू टू टाइप मतलब 100% अगर आप दशहरी कह के बेच रहे हैं तो वो 100% दस-, दशहरी होनी चाहिए। जैसे गांव में क्या होता है, भदावरी भैंस को मुर्रा कह के बेच देते हैं, जाफराबादी और भदावरी का मिक्सचर रहेगा तो उसे मुर्रा कह के बेच देते हैं, समझ गए। लेकिन 100% वो नहीं होती है, थोड़ा थोड़ा दोनों का मिक्सचर होता है लेकिन कह के बेच देते हैं। तो ऐसे करके अगर आप बेचेंगे तो आप पे केस कर देगा कौन, ठीक। अगर आप प्रॉपर nursery उगाने का आप लाइसेंस लेके nursery उगा रहे हैं तो आप पे वो फ्रॉड का केस कर देगा कि भैया हमें, हमको इसने कहा था कि हम आम्रपाली दे रहे हैं और हमको दे दिया ये लंगड़ा, ठीक है, वो लंगड़ा लंगड़ा चल रहा है, तो ऐसे में फंस जाओगे। <coughs> इसीलिए हमें true to type mother plant लगाना चाहिए। और जब हम true to type plant लगाएंगे तभी हम ट्रू पौधे उत्पन्न कर पाएंगे, तभी हम बढ़िया अच्छे पौधे उत्पन्न कर पाएंगे। तो इसीलिए हमें यह भी महत्वपूर्ण है कि जो प्रोजनी ट्री रहे, यानी कि जो मदर प्लांट है जिससे हमें और भी ढेर सारे पौधे ग्रो करने हैं, वो ट्रू टू टाइप होना चाहिए, ठीक। Suitable fruit crop should be selected to meet the demand of the customer. अब उस पौधे को लगाना चाहिए जिसकी डिमांड हो। पता चले आम के दशहरी के ज़्यादा डिमांड है और हम आम्रपाली लगाए बैठे हैं, उसकी डिमांड ही नहीं है, कोई खरीदेगा ही नहीं, समझ गए। ये सब चीज़ भी देखना चाहिए। उसके बाद there should be a collection of good number of promising sorry promising varieties of popular crop to make a wide choice. अब अगर जैसे मान लो आम की nursery लगा रहे हो तो आम की जितनी भी पॉपुलर पॉपुलर nursery है, जैसे तोतापरी हो गया, सिंधु वैरायटी हो गया, अल्फांसो हो गया, हाइब्रिड वैरायटी हो गया, कुछ हैं दशहरी हो गया और आम्रपाली हो गई, ये सब ढेर सारी वैरायटी लेके आओ, बढ़िया उसमें लगाओ, सुंदर सुंदर वैरायटी जिसकी ज़्यादा डिमांड है, जो डिमांड है, जो ज़्यादा अभी लेटेस्ट फैशन में चल रहा है, वही हम लेके आके लगाएंगे, तभी लोग खरीद पाएंगे, नहीं तो खरीदेंगे नहीं। अब पता चला वो आम खरीदने आया, अब आपके पास आम की केवल एक ही वैरायटी है आम्रपाली, भैया लेना हो तो लो नहीं तो जाओ, तो कहेगा भैया ठीक है हम जा रहे हैं, हमको नहीं चाहिए। तो वाइड रेंज ऑफ वैरायटी होनी चाहिए। The progeny tree should be healthy, disease free, genetically true to type and free from the pest attack. जो प्रोजनी होती है यानी कि जो मदर पौधा है जिसे हमें ढेर सारे निकालने, जैसे भी एक भैंसा पाल लो, फिर भैंसे ढेर सारा सीमन निकाल लो और उसको बेचो, तो भैंसा स्वस्थ होना चाहिए, समझ गए। उसी तरीके उसी तरीके से जो हम प्रोजनी मदर प्लांट लगा रहे हैं वो स्वस्थ होना चाहिए। जब वो स्वस्थ रहेगा तो वो जो पेस्ट अटैक है उस पर पेस्ट अटैक ना हुआ रहे, उसमें कोई डिजीज ना लगी रहे, वो जेनेटिकली ट्रू टू टाइप हो, हंड्रेड परसेंट दशहरी है तो दशहरी ही हो, समझ गए। और उसमें कोई इंसेक्ट न लगे हो, पेस्ट से वो डिजीज हो, पेस्ट मतलब वो हंड्रेड परसेंट फ्री हो। The pedigree of these plant should be known by the nursery man. अब ये nursery मैन जो होता है उस उसको इस सब चीज़ के बारे में जानकारी होनी चाहिए। नहीं पता तो पता चले जो किसान आए, किसान को नहीं पता है मान लो कायदे से, उसको इतना पता है कि हमें दशहरी लाना है। अब तुमसे कहा भैया हमको दशहरी दे दो, तो तुम उसको बना के दे दिया, लीची दे दिए, समझ गए। वो मांग कुछ और रहा है, तुम कुछ और दे दिए, तो दे दोगे तो तुम्हारा घाटा नहीं है। फिर वो तुम्हारे पास कभी आएगा या अगर किसी और को बताएगा कि हाँ भैया जाओ फलाने के यहाँ nursery ले आओ, वो तो कहेगा भैया हम दशहरी मांगे थे, हमको लीची दे दिए, तो गड़बड़ नहीं हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें ध्यान देने वाली होती हैं। अब प्रोपोगेशन स्ट्रक्चर, सीधी सीधी बात, जहाँ पे हम प्रोपोगेशन करते हैं उसका स्ट्रक्चर, जैसे ग्रीन हाउस, ये ग्रीन ग्रीन होता है, ग्रीन हाउस एक प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन एक ब्रॉड हाउस होता है। इसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, टर्मिनोलॉजी जब पढ़ाएंगे ग्रीन हाउस क्या होता है। ऐसे समझो कि ग्रीन हाउस एक ऐसा चैम्बर होता है जहाँ पे हम प्रोटेक्टेड मैनर में सब कुछ उपलब्ध कराते हैं पौधों को, चाहे वो इरिगेशन हो, चाहे ह्यूमिडिटी हो, चाहे टेम्परेचर हो, चाहे सनलाइट हो, सब चीज़। मतलब कि गर्मी में हम ठंडी वाली क्रॉप उगा सकते हैं, ठंडी में गर्मी वाली क्रॉप उगा सकते हैं, किसी भी मौसम में किसी भी क्रॉप को उगाया जा सकता है। तो ये होता है ग्रीन हाउस। ग्लास हाउस, इसमें जो ढकने वाला कवरिंग मटेरियल होता है वो शीशे का बना होता है, तो इसलिए ग्लास हाउस कहते हैं। पॉली हाउस, इसमें कवरिंग मटेरियल पॉलीथीन का बना होता है, इसलिए इसे पॉली हाउस कहते हैं। हॉट बेड, कुछ कुछ पौधों के सीड ऐसे होते हैं <clears throat> जिनको जब एक बार थोड़ा सा गर्म करो, जब थोड़ा सा गर्मी पाते हैं तब इनमें जर्मिनेशन होता है, नहीं तो ये जमते ही नहीं, वैसे पड़े रहेंगे। जब इनको थोड़ा सा गर्म कर दो तो ये जम जाते हैं। तो हॉट बेड एक प्रकार का जर्मिनेशन चैम्बर होता है जिसमें हम सीड को रख देते हैं, थोड़ा हाई टेम्परेचर इसे दे देते हैं थोड़ी देर के लिए, तो ये आसानी से जम जाता है। कोल्ड फ्रेम, कुछ ऐसे भी सीड होते हैं जो थोड़ा ठंडी मांगते हैं, जैसे सेब का सीड हो गया, तो सेब का जो सीड होता है वो थोड़ा जब ठंडी पाएगा, चिलिंग टेम्परेचर पाएगा दो तीन चार दिन के लिए, तब वो जर्मिनेट होगा, तो इसीलिए उसको हम कोल्ड फ्रेम में रखते हैं। हॉट बेड का उल्टा होता है लगभग ये कोल्ड फ्रेम, ठीक। अब उसके बाद लेथ हाउस, शेड हाउस। अब शेड हाउस होता है छाँव वाला हाउस। शेड हाउस मतलब छाँव, मतलब कि उसमें सेमी ट्रांसपेरेंट एक लगा देंगे जिससे थोड़ी सी लाइट आए थोड़ी सी ना आए, वो जो सूर्य का प्रकाश है वो छन छन के आए, तो उसको हम शेड हाउस कहते हैं। जैसे पेड़ के नीचे छाँव होता है वैसे आर्टिफिशियल छाँव बना दिया जाए, उसके अंदर गमले उमले हम रख दें, तो ये हो गया शेड हाउस। उसके बाद मिस्ट हाउस, जिसमें हम फुहारा वाला पानी देते हैं, अभी आगे मैंने बताया, जैसे नाव बाल काटने के लिए मिस्ट डालता है फॉग पानी का, वैसे उस टाइप का हाउस हो तो मिस्ट हाउस हो गया। Use to create congenial condition for the propagation of plant, तो ये सब चीज़ होनी चाहिए। उसके बाद nursery बेड, जिस पे हम nursery उगा रहे हैं वो nursery बेड कहते हैं उसको, मतलब चाहे वो ज़मीन हो, चाहे गमला हो, चाहे छोटे छोटे पॉट हो पॉलीथीन के, ये सब चीज़ को हम क्या कहते हैं, nursery बेड कहते हैं, जिस पे हम सीड को ग्रो करते हैं। अब management of young nursery plant, उसके जैसे nursery को मैंने उगा दिया, अब उसके management के लिए क्या क्या करना पड़ता है। पहली बात तो इरिगेशन की फैसिलिटी, न्यूट्रिशन, वीड कंट्रोल और प्लांट प्रोटेक्शन। इरिगेशन के लिए the young seedling should be frequent water and low pressure. जो <clears throat> सीडलिंग होती है इसको फ्रिक्वेंट वाटरिंग की आवश्यकता होती है, मतलब हर दूसरे तीसरे दिन इसमें पानी देना पड़ता है और लो प्रेशर के साथ। ऐसा नहीं कि लगा दिया कस के पानी, बस पानी मिट्टी को बहा लेगा, पौधा उखड़ गया। स्टार्टिंग में जैसे प्याज व्याज होता है, प्याज की nursery लगाई है तो लोग जब पानी डालते हैं उसमें तो धीरे धीरे पानी डालते हैं, ऐसा नहीं कि पता चले वहाँ डाला और जहाँ पानी गिर रहा वहाँ गड्ढा कर दिया, वहाँ गड्ढा हो गया, तो जब गड्ढा हो जाएगा तो वहाँ का सीड तो उखड़ जाएगा, वहाँ का पौधा नष्ट हो जाएगा। तो लो प्रेशर के साथ हमें पानी देना चाहिए, धीरे धीरे पानी लगाना चाहिए और थोड़ा पानी लगाना चाहिए। ऐसा नहीं पता चले दो इंची का, दो इंची का पौधा है लंबाई में और दो इंची उसमें पानी ही लग गया तो पौधा पूरा डूब गया, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा पानी। Excess and defect of moisture is harmful, मतलब ज़्यादा अगर मॉइस्चर हो जाएगा और अगर मॉइस्चर कम हो जाएगा तो ये हार्मफुल होता है। Proper care should be taken to avoid subsoil cognation through provision of proper drainage. अगर ज़्यादा पानी हो गया है तो ड्रेनेज की ड्रेनेज से हमें जल निकासी व्यवस्था से पानी को निकाल देना चाहिए, ज़्यादा पानी nursery में ना होने पाए। उसके बाद nutrition, nutrition has profound effect on growth, मतलब न्यूट्रिशन का सबसे बड़ा प्रभाव होता है किसी पौधे की ग्रोथ पे। जितना खाएगा उतना ही बढ़ेगा, उतना ही स्वस्थ होगा। तो इसीलिए पोषक तत्वों की आवश्यकता पौधों को ज़्यादा होती है। The growing media should be have level dose of manures, मतलब एक लेवरल डोज होना चाहिए, जितना उन्हें चाहिए उतना मैन्योर दो, उतना ही डिकम्पोज ऑर्गेनिक मैन्योर दो, ठीक। ऐसा नहीं कि ढेर सारा दो दो तो ढेर सारा दो दोगे तो सही से नहीं जमेगा, मर जाएगा, कम दोगे तो सही से नहीं चलेगा। तो ये सब चीज़ें हमें देख के तब देनी चाहिए। A light and frequent dose of nitrogen, मतलब थोड़ी थोड़ी डोज और कई बार, फ्रिक्वेंटली मतलब कई बार, और लाइट मतलब खूब थोड़ा थोड़ा सा, समझ गए, मतलब चार चार बूंद ऐसे, चार चार दाने ऐसे यूरिया के ऐसे गिराते रहो, समझ गए, ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा दिया जाता है। हर पौधे में अलग अलग होता है, नहीं तो समझो सर चार दाने कह रहे हैं तो चार दाने गिन के डाल दें, हर पौधे का अलग अलग होता है, समझ गए, ये सब चीज़ें होती हैं। Dose of nitrogen will boost the growth of young seedling, ये यंग सीडलिंग की जो ग्रोथ है इसको ये बूस्ट कर सकता है, मतलब कि सीडलिंग थोड़ी और तेजी से ग्रो करेगी। <clears throat> उसके बाद फिर वीड कंट्रोल, स्टार्टिंग में अगर पौधा छोटा है उसी समय वीड भी ज़्यादा उगते हैं, जैसे आम का पौधा बड़ा सा हो जाए तो नीचे अगर खरपतवार हैं भी तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन जब छोटा सा आम का पौधा रहेगा तो उस पर वीड इफेक्ट करेंगे। पता चले कि आपका तीस सेंटीमीटर का आम का पौधा है और साठ सेंटीमीटर का उसमें कांग्रेस घास उग गई है, तो दबा देगी उसको, आम को, आम सूख जाएगा, नीचे पड़ा रह जाएगा, ऐसे बेचारा मुंह उठा के ताकेगा कि कभी हम बाहर निकल पाए। मान लो इधर इधर कांग्रेस घास है, बीच में ये इतना बड़ा आम का पौधा, तो इधर देखेगा कि कब हम यहाँ से आगे निकल पाए तो हमें सनलाइट मिले, तो उसी में दब के रह जाएगा। तो ये सब चीज़ हमें प्रॉपर वीड कंट्रोल भी करना चाहिए। फिर प्लांट प्रोटेक्शन, स्टार्टिंग में पौधे कोमल होते हैं तो उन पर डिजीज, इंसेक्ट, पेस्ट ये भी सब ज़्यादा लगते हैं, तो इसीलिए हमें प्रॉपर <coughs> प्लांट प्रोटेक्शन भी रखना चाहिए। अब देखो उसमें क्या क्या पेस्ट लगते हैं, एंट मतलब चींटी लगती है, स्नेल्स मतलब ये घोंघा होता है, ठीक, रोडेंट मतलब ये चूहा वूहा होते हैं, कटवर्म ये जो होते हैं मतलब जो तने को पत्तियों को सब काट काट के खाते हैं, फ्रूट व्रूट को। फिर सकिंग पेस्ट जो चूस चूस के निकाल लेते हैं फलों का रो जूस वूस पत्तियों से निकाल लेते हैं जूस, स्टेम से निकाल लेते हैं जूस। तो ये सब कॉमन पेस्ट होते हैं जो nursery में लगते हैं। कुछ कॉमन डिजीज होती है जैसे कलर रॉट, ये देखो इसकी कलर हो गई पौधे की, यहाँ पे रॉटिंग हो गई है, देखो कैसे खराब खराब हो गया है। यहाँ ऊपर देखो इतना सुंदर सुंदर है, चिकना चिकना, यहाँ देखो रॉटिंग हो गई है, तो ये हो गया कॉलर रॉट। इधर भी देख सकते हो धीरे, ऊपर देखो ये चिकना चिकना है, नीचे देखो कैसी रॉटिंग हो गई है। उसके बाद डंपिंग ऑफ, डंपिंग ऑफ ये होता है जड़ जड़ से, जड़ के तुरंत ऊपर वाला जहाँ मिट्टी खत्म होती है वहीं से ये पौधा है, देखो ये सूख गया है और गिर गया है, मतलब ये तो उखाड़ के दिखाया गया है, लेकिन ऐसा होता है। उसके बाद बिल्टिंग होती है। बिल्टिंग देखो ये ध्यान से, ये सूख गया है, क्या है ये? ये सनफ्लावर सूरजमुखी है, लेकिन ये देखो ऐसे सूख गया, इसकी पत्तियां ऐसे मुरझुला गई हैं, लग रहा है जैसे पानी वानी नहीं मिला, तो ये बिल्टिंग हो गया है, समझ गए। फिर आगे क्या है, बस आगे नहीं है, बाकी कुछ इतना ही था। Thank for the attending my class. If you like the video do not forget to subscribe my channel. अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी सुझाव हों वो कमेंट करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को तक शेयर करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़े और मैं और भी वीडियो आप लोगों के लिए ऐसे ऐसे लाता रहूँ। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।